गुड बॉनिंग फ्रेंड्स आज की नई सुबह में आप सभी लोगों का फिर से स्वागत करता हूँ जैसा कि आप जानते हो मैं हूँ आपका दोस्त और होस्ट बिने कुमार सिंग जो आज आपको हर दिन फिर से वही चीज और बार-बार याद दिलाता हूँ कि 15 मिनट फार योर लाइफ फार योर वन डे अगर अपनी जिन्दिकी के लिए आप 15 मिनट निकालते हैं वो भी सूरज निकलने के पहले तो आप पूरे दिन अपने आपको तरो ताजा मैशूस करते हैं और आपका पूरा दिन अच्छा बीत्ता है और जब एक-एक करके आपका हर एक दिन अच्छा बीतने लगता है तो आपकी पूरी जिन्दिकी अच्छी हो जाती है आज मैं नई जगे पर आया हूँ जैसलमेर का एक फेमस स्टेडियम सहीद पूनम सिंग स्टेडियम यह देखिए मेरे पीछे दीख रहा है आपको यह उनकी शमादी बनी हुई है इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ यह इनका नाम है सहीद पूनम सिंग जी इनका जन्व हुआ था 18 जूर 1940 और यह सहीद हुए थे नौ सितंबर 1965 यह राजिस्तान पुलिस के एक बीर सिपाही जिसने भारत पाक युद्ध 1965 के दौरान बुट्टी वाला चौकी पर अदम में सास वह वीर्दा से लड़ते हुए दुस्पन की तुकुडी का संहार कर देश के लिए प्राणों किया हुदी दी कि अधिये मैं आपको फिस्ते दिखाता हूं आप कि अधिये मैं आप लोगों सही उम्मीद करता हूं कि आप जब भी आए इनके दर्सन जरूर करें कि पुन्ना अत्मा को हमेशा हमेशा वर्सों वर्सों के लिए याद किया जाएगा कि मैं आपको कि इस्टेडियम को थोड़ा सा और दिखा देता हूं कि जैसल मेर का सबसे बड़ा स्टेडियम है यहां पर सारी सुनता है उपलब्द है जैसे यह बास्केट वाल का कोट है यह देखिए यहां से आपको दिख रहा होगा इसका विशाल ग्राउन और यहां से देखो के ले के भी साच्छा दर्शन होते हैं जैसल मेर का सुना अर्थर्क कि यहां पर काफी अच्छे बारिस होई तो तीन दिन पहले इसका जल भराव भी हो गया है इसका जीड़न उतार भी समय समय पर होता रहता है तो आज के लिए बस इतना ही आपको फिर से वही याद दिलाता हूं फिप्टीन मिनट फॉर वन डे अर्ली मॉर्निंग बिफॉल सुरज निकलने के पहले फिट लाइफ गूड लाइफ ओके बाबाए टेक केर कल सुबह नई सुबह में फिर से मिलते हैं ओके बाए प्रेश निकलने के लगड़ प्रेश निकलने के लाइब के लाइब लाइब सादित.